भारत के नागरिकों, बहनों, भाइयों और प्यारे बच्चों, स्वतंत्रता दिवस की पूर्व संध्या पर आप सबका अभिनंदन करते हुए और आप सबको अपनी हार्दिक बधाई देते हुए मुझे अत्यंत प्रसन्नता हो रही है। स्वतंत्रता दिवस पर हमारी आज़ादी की पुनर्प्राप्ति का पचासवां वर्ष प्रारंभ हो रहा है। भारत जैसे अत्यंत प्राचीन देश के इतिहास में यह समय शायद ज़्यादा मालूम नहीं पड़े, लेकिन चूंकि यह समय हमारी स्वतंत्रता, स्वाधीनता और राष्ट्रीय स्वाभिमान का है, इसलिए यह हम ये हम लोगों के लिए विशेष महत्व का है। इसके प्रत्येक क्षण की महत्ता को समझकर उसे आज़ादी के उद्देश्य को साकार करने में लगाना है। स्वतंत्रता संघर्ष के मेरे साथियों को उस समय स्वतंत्रता की उसकट उत्कट आकांक्षा की याद होगी जब देश दासता से मुक्ति के लिए जूझ रहा था। उस समय हमारे देश की स्वतंत्रता और गरिमा के लिए लड़ते हुए भारत के अनगिनत सुपुत्रों और सुपुत्रियों ने बहादुरी और निस्वार्थ भाव से अपने जीवन न्यौछावर कर दिए थे। इस महान कार्य में अपने आप को बलिदान करते हुए उन्होंने हमारे इतिहास की अमर विभूतियों की महिमा मंडित पंक्ति में गौरवशाली स्थान प्राप्त किया। हमारा संघर्ष लंबा, कठिन, चुनौतियों से भरा हुआ तथा शौर्यपूर्ण था। उस समय लोगों को इतने भयंकर क्रूर और निर्मम तरीके से दमन किया जाता था कि कुछ को आज़ादी का सपना दूर और अप्राप्य ऐसा लग, लगने लगता था। यह क्रूर दमन इसलिए था क्योंकि आखिरकार भारत को पृथ्वी पर उस समय के सबसे शक्तिशाली साम्राज्य के ताज का सबसे चमकीला और सबसे कीमती रत्न समझा जाता था। उस समय के शासक हमारा उपहास करते थे और हमसे पूछते थे कि क्या सचमुच आप लोगों को विश्वास है कि भारत कभी भी आज़ाद हो सकेगा? फिर भी हमने स्वतंत्रता ली। यह मानवीय आत्मविश्वास की ऐतिहासिक विजय थी। उच्च नैतिक और चारित्रिक मूल्य वाले नेताओं से प्रेरित एवं निर्देशित लाखों लोगों के निरंतर और समर्पित प्रयासों से भारत अवमानना, गुलामी के अंधकार से बाहर निकल आया। उसके बाद से दो पीढ़ियां बढ़ चुकी हैं और लगने लगा है स्वतंत्रता और स्वाधीनता के वरदान हमेशा से ही रहे हैं और ये राष्ट्रत्व के साधारण तत्व हैं। यह आवश्यक है कि हम इस बात को समझें कि न तो स्वतंत्रता और न ही स्वाधीनता प्रकृति की देन है। राष्ट्र और राष्ट्र के बीच समानता और न्याय तो दूर की बात है।
इन्हें केवल ऐसी उत्कट भावना, सतर्कता एवं दृढ़ प्रयासों से ही पाया और सुरक्षित रखा जा सकता है, जिसके पीछे दूरदर्शिता, एकता और राष्ट्रीय प्रतिबद्धता की शक्ति हो। अब जबकि हम स्वतंत्रता के पचासवें पचासवें वर्ष में प्रवेश कर रहे हैं, हमें अपनी राष्ट्रीय स्वतंत्रता और स्वाधीनता की आधुनिक अनिवार्यताओं के बारे में सचेत रहना चाहिए। हमें इस बारे में जागरूक रहना चाहिए कि ग़ुलामी कई रूपों में आती है। अब राष्ट्रों एवं लोगों को दबाने और उनकी निरंतर शोषण के लिए सैन्य बल, ज़मीन पर कब्जा, दमन के कानूनों, समस्त के कारावास तथा लोहे की बेड़ियों की आवश्यकता नहीं रह गई है। सच तो यह है कि हथियारों और तरीक़ों को पुराने, अक्षम तथा उल्टे असर वाला मानकर छोड़ दिया गया है। इसलिए विषमतापूर्ण व्यापार व्यवस्था तथा आर्थिक आत्मनिर्भरता को कमज़ोर बनाने जैसे सामान्य एवं स्पष्ट तरीकों के अतिरिक्त अब ध्यान राष्ट्र उसके लोगों के मस्तिष्क पर केंद्रित है। राष्ट्र के भाग्य का निर्धारण करने के केंद्र में सबसे महत्वपूर्ण तत्व है राष्ट्रीय मूल्य और आदर्श। नागरिक के रूप में हमारा उत्तरदायी चिंतन, हमारी अनुभूत आवश्यकताएं और प्राथमिकताएं, हमारी आकांक्षाएं, राष्ट्रीय वातावरण, नीतियों का विकास तथा हमारे राष्ट्रीय जीवन एवं संस्थाओं की कार्यप्रणाली। हमें दृढ़ निश्चयी बनना है और यह तय करना है कि हम राष्ट्र की दिशा की ओर चलें, न कि दूसरों के कार्यक्रमों से प्रभावित हों। इस बारे में हमें पूरी तरह सचेत, सतर्क और ध्येयपूर्ण होना है। इस प्रकार हम उन्नति, विकास, मित्रता, शांति एवं सबके हित के लिए विलक्षण जीवन शक्ति पैदा कर सकेंगे। इन सब के प्रति प्रतिबद्ध रहकर ही हमें अपने विरुद्ध शुरू किए गए विकट दबाव को निष्क्रिय बनाने के लिए संकल्प के साथ खड़ा होना चाहिए। यह सौभाग्य की बात है कि ऐसा करने के लिए हमारे पास अद्भुत क्षमता है। हमारी आध्यात्मिक, बौद्धिक और सांस्कृतिक विरासत सार्वभौमिक है। भारत के सभी महान धर्मों और दर्शनों के केंद्रीय मूल्य और आदर्श एकता, सामंजस्य, समानता, न्याय, करुणा, सेवा, सत्य और अहिंसा हैं। सभी के कल्याण की भावना, एक दूसरे के दृष्टिकोण के प्रति पारस्परिक सम्मान, सहयोग, मित्रता और साझेदारी की भावना, सभी जीवों के कष्टों के निवारण की इच्छा, सच्ची शांति, केवल युद्ध शांति नहीं तथा विकास की भावनाएं, ये सभी ऐसे सकारात्मक तत्व हैं जो भारत की राष्ट्रीयता की पहचान, राष्ट्र की चेतना तथा इस महान देश के हम सब नागरिकों की निजी पहचान बना। इन गुणों ने भारत का पोषण किया है, हमारी प्राचीन सभ्यता की निरंतरता को बनाए रखा है, सभी गुणकारी एवं उपयोगी तत्वों के प्रति ग्राह्यशीलता बनाई है तथा हमारा राष्ट्रीय चेत को ग्रहणशील, वैविध्ययुक्त, समन्वयकारी, बहुलवादी एवं सद्भावपूर्ण बनाया है।
इन सार्वभौमिक गुणों ने हमारे स्वतंत्रता संघर्ष को एक, एक विशेष एवं उत्कृष्ट गुणवत्ता प्रदान की है। इसीलिए हमारा यह संघर्ष अकेले भारत के ही स्वतंत्रता के लिए नहीं लड़ा गया था, बल्कि विश्व भारत भर की दासता, उत्पीड़न और पददलितों की मुक्ति का विश्व आंदोलन था। सार्वभौमिकता की इस भावना को आज़ादी के पहले क्षणों में ही हमने व्यक्त किया था, जब हमने कहा था कि शांति अविभाज्य है, इस तरह स्वतंत्रता भी और इसी तरह समृद्धि भी। विश्व के प्रति इस तरह घोषणा करते हुए भारत ने यह व्यक्त किया था कि ये सभी महान वरदान तब तक सच्चे अर्थों में साकार नहीं होंगे जब तक मानवता कहीं भी कष्ट उठाती रहेगी। भारत की संविधान सभा के प्रत्येक सदस्य ने यह प्रतिज्ञा की थी कि वह समस्त मानवता के कल्याण के लिए काम करेगा। इसलिए इसी दृष्टिकोण ने भारत की गुटनिरपेक्षता की नीति तथा शांति, विकास और निरस्त्रीकरण के लिए भारत की आकांक्षा को हमेशा प्रेरित किया है। सार रूप में हमारे केंद्रीय राष्ट्रीय मूल्यों, आदर्शों से मेल खाने वाला यही दृष्टिकोण लोकतंत्र की हमारी प्रणाली को जीवंत बनाता है तथा इसकी आंतरिक शक्ति, विकास, प्रभावशीलता के लिए उत्तरदायी है। मित्रों, हाल ही में संपन्न आम चुनावों ने फिर से हमारे लोकतंत्र की क्षमता, प्रौढ़ता और लचीलेपन को प्रमाणित किया है। लोकतंत्र में आशा रखने रखते हुए जम्मू और कश्मीर के मतदाता हिंसा की घृणित शक्तियों की साजिश के बावजूद दृढ़ता से डटे रहे। एक सरकार से दूसरी सरकार के हाथों सत्ता का सफलतापूर्वक हस्तांतरण और शासन की संसदीय प्रणाली का कार्य प्रशंसनीय है। हालांकि लोकसभा में किसी भी दल को बहुमत नहीं मिला, पर तुरंत संयुक्त सरकार का गठन किया गया और उनकी सदन में परीक्षा की गई। लोकसभा में अनेक दलों के होने के बाद भी अध्यक्ष का चुनाव सर्वसम्मति से किया गया तथा परंपरा के अनुरूप उपाध्यक्ष का चुनाव भी सर्वसम्मति से किया गया। ग्यारहवीं लोकसभा के चुनाव तथा संसद एवं मंत्रिपरिषद के गठन के ने एक बार फिर से संसदीय लोकतांत्रिक शासन की प्रक्रिया में भारत की प्रवीणता और कुशलता को प्रदर्शित किया है। विश्व के सबसे बड़े लोकतंत्र में इतने बड़े पैमाने पर आम चुनाव का शांतिपूर्ण एवं सही ढंग से होना तथा संवैधानिक प्रक्रिया के अनुकूल सरकार में परिवर्तन एवं गठन का श्रेय हमारे देश को प्राप्त है। संघीय शासन के इतिहास में एक नए अध्याय की शुरुआत हुई है। विभिन्न राज्यों और केंद्र में विभिन्न राजनीतिक दलों की सरकारें हैं। संघीय तंत्र ने अपने को इस नए स्वरूप के अनुकूल आसानी से ढाल लिया है। ये देखकर प्रसन्नता हो होगी कि अंतर्राष्ट्रीय मामलों में रचनात्मक विचार विमर्श के दृष्टिकोण को अपनाया जाए, विशेषकर जल और विद्युत जैसे दुर्लभ संसाधनों के बंटवारे, उपयोग के संवेदनशील मामलों के बारे में भी ऐसा किया जाए। अनेक असाध्य विकट लगने वाले मामलों के को विचार विमर्श और पारस्परिक सामंजस्य की लोकतांत्रिक भावना के द्वारा सुलझाया जा सकता है। इससे हमारा लोकतांत्रिक अनुभव समृद्ध होता है तथा ये अन्य क्षेत्रों के लिए भी अनुकरणीय होते हैं।
अब यह आवश्यक है कि राजनीतिक विकास के इन निर्णायक क्षणों में हम स्वयं को उन सामाजिक विषम विषमताओं, असमानतापूर्ण संरचना, कुविचारों और कुप्रथाओं के विरुद्ध एकजुट होकर लगा दें जो हमारे देश को कमज़ोर बनाते हैं। हमारे पास चिंतन की उच्च मानवीय विरासत है जो हमारे संविधान तथा अनेक कानूनों में व्यक्त होती है। इस बात की आवश्यकता है कि राष्ट्रव्यापी सामाजिक जागरूकता और सहमति की तुरंत तैयार किया जाए। समाज सुधार का एक ऐसा प्रभावशाली जन आंदोलन शुरू किया जाए जो हमारे संविधान और कानूनों में निहित अधिकारों एवं सुरक्षात्मक उपायों को साकार कर सके, उन्हें व्यापक रूप में प्रभावशाली बना सके। यह व्यापक रूप में समझा जाना चाहिए कि केवल कानून लागू करने से न्याय न्याय प्राप्त नहीं किया जा सकता, बल्कि उसके लिए सामाजिक परिवर्तन और रूपांतरण की आवश्यकता होती है। महत्वपूर्ण बात यह है कि अन्याय, हिंसा, अभाव के विरुद्ध समाज की प्रतिक्रिया कैसी होती है। सामाजिक यथार्थ के समाज की संवेदनशीलता को बढ़ाना जरूरी है। यह कार्य अत्यंत महत्वपूर्ण है। इस बारे में न्यायपालिका, सामाजिक कार्यकर्ताओं, प्रेस और संचार माध्यमों की भूमिका अत्यंत महत्वपूर्ण है। हालांकि इसका कार्य में सांसदों, विधायकों तथा जनप्रतिनिधियों को आगे आना है, लेकिन सामाजिक परिवर्तन सुधार के ऐसे आंदोलन में प्रत्येक नागरिक के योगदान की पर्याप्त संभावना है और इसका नितांत आवश्यकता भी है। मैं इस चुनौती का सामना करने के लिए सभी देशभक्त नागरिकों, विशेषकर युवाओं को आह्वान करना चाहता हूँ, जो हमेशा प्रगतिशील कार्यों में आगे रहे हैं। यह भी कहना चाहूँगा कि सामाजिक सुधार और परिवर्तन के बिना कोई ठोस और सार्थक प्रगति नहीं की जा सकती। हमें अपने समाज की संरचना की उन विकृतियों एवं विषमताओं को दूर करना होगा जो सभी क्षेत्रों में हमारे भविष्य की प्रगति के मार्ग को रोके हुए हैं। हमारे सामने जो महान संभावनाएं और चुनौतियां हैं, उनके लिए किसान, जवान, मजदूर तथा देश के प्रत्येक नागरिक को दृढ़ संकल्प और नई उमंग के साथ काम करना होगा। विशेषकर भारत की नारियों को राष्ट्र निर्माण के प्रत्येक क्षेत्र, प्रत्येक गतिविधि में समान सहयोगी के रूप में अपने उचित स्थान तक पहुंचना होगा। विश्व के इस सबसे बड़े लोकतंत्र को सिद्ध करना है कि वह एक शक्तिशाली सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक भागीदारी है जो उन सार्वभौम मूल्यों एवं आदर्शों के लिए संघर्षरत है जिनको हमारे राष्ट्र ने विश्व के सामने हमेशा प्रस्तुत किया है। मित्रों, अब जबकि हम अपने देश के भविष्य को बनाने में लगे हुए हैं, हम अपने पड़ोसियों तथा विश्व के सभी देशों के प्रति शांति, मित्रता और सहयोग के अपने संदेश को दोहराते हैं। हम ये विश्वास करते हैं कि सार्क देशों, हिंद महासागर क्षेत्र तथा आसियान देशों के बीच पारस्परिक लाभ वाले क्षेत्रीय सहयोग के सामूहिक प्रयासों से सभी की समृद्धि और खुशहाली तथा उच्च स्तरीय विकास के रास्ते खुलेंगे। हम विश्व के मामलों में लगातार सतर्क एवं रचनात्मक भूमिका निभाते रहेंगे। कल स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर जब हम अपना राष्ट्रीय तिरंगा फहराएंगे, तब हम सब अपने स्वतंत्रता के इस ध्वज को नमन करें, अपने राष्ट्रीय संकल्प को दोहराएं तथा स्वयं को अपने राष्ट्र के गौरव एवं अपने लोगों तथा समस्त मानवता के कल्याण के लिए फिर से समर्पित करने की प्रतिज्ञा लें। जय हिंद।